नमस्कार, Health Tips चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं ढेर सारी जानकारी और आपके लिए ही वीडियोस बनाते हैं और यह आपके फायदे के लिए ही होती हैं। तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। रोम छिद्र चेहरे पर पाए जाने वाले छोटे छोटे गड्ढे होते हैं जो कि दिखने में संतरे के छिलके के समान दिखाई देते हैं। जिस तरह से हम सांस लेते हैं उसी तरह से हमारी त्वचा भी रोम छिद्रों की मदद से सांस लेती है और इनका मुख्य काम हमारी त्वचा पर सीबक नामक ऑयल को लाना होता है, जिससे हमारी स्किन में मॉइस्चर बना रहता है और त्वचा सूखने से बची रहती है। चेहरे पर स्किन पोर्स का आकार अगर सामान्य हो तो यह इतनी आसानी से दिखाई नहीं देता है, लेकिन अगर इनका आकार बढ़ जाए तो यह हमारी खूबसूरती को कम करते हैं और चेहरे पर बड़े रोम छिद्रों की वजह से अक्सर चेहरे पर ब्लैक हेड्स, व्हाइट हेड्स और पिंपल आदि की समस्या होती रहती है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ चेहरे पर मौजूद बड़े रोम छिद्रों को हमेशा के लिए खत्म करने का एक उपाय। बड़े हुए रोम छिद्र छोटे हो जाएंगे। इस प्रक्रिया को हमने तीन हिस्सों में डिवाइड किया है, जिसमें सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कुछ घरेलू नुस्खे जिनसे पहले और दूसरे इस्तेमाल से ही आपको अपनी स्किन पोर्स में काफी फर्क नजर आएगा। और इसके बाद हम जानेंगे कुछ और आसान उपाय जो अगर आप इन नुस्खों को तैयार नहीं कर पाते हैं तो रोजाना केवल एक या दो चीजों के इस्तेमाल से ही चेहरे पर मौजूद बड़े रोम छिद्रों से कम समय में ही छुटकारा पाया जा सकता है। और फिर इसके बाद कुछ खाने वाली चीजें जिन्हें अपना रोजाना डाइट में शामिल करने पर यह अंदरूनी तरीके से बड़े हुए रोम छिद्रों को तेजी से छोटा करेंगे और उन्हें दोबारा बढ़ने से भी रोकेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं घरेलू नुस्खों की। इसमें जो पहला नुस्खा है वह है फेस पैक। इसे बनाने के लिए हमें आवश्यकता होगी दही, टमाटर का रस, नींबू, केले के छिलके, करी पत्ता यानी कि मीठा Neem और मुल्तानी मिट्टी की। इसमें हम ज्यादातर खट्टी चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि बड़े और खुले हुए रोम छिद्रों को खत्म करने के लिए खटाई का इस्तेमाल करना सबसे ज्यादा असरदार होता है। इसलिए दही, नींबू और टमाटर यह तीनों ही इसमें बहुत ज्यादा फायदेमंद होते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो इसका असर और बढ़ाने के लिए इसमें अंडे की सफेदी भी मिला सकते हैं। अंडे की सफेदी मिलाने से इसका असर दुगना हो जाता है। इसे बनाने के लिए मिक्सर के अंदर केले के छिलके के दो हिस्से छोटे टुकड़े कर कर डालें। इसके बाद इसमें दो चम्मच टमाटर का रस और एक मुट्ठी कड़ी पत्ता यानी कि मीठा Neem मिलाएं। फिर इसमें दो चम्मच दही मिलाकर एक पूरे नींबू के छिलके और एक चौथाई कटा हुआ नींबू मिलाएं। उसके बाद इन सारी चीजों को मिक्सर में अच्छी तरह से चलाकर इसका एक पेस्ट तैयार कर ले। फिर इस तैयार पेस्ट को मुल्तानी मिट्टी के साथ मिला लें। इस तरह से यह फेस पैक तैयार हो जाएगा। अगर आपके पास मुल्तानी मिट्टी नहीं है तो आप उसकी जगह बेसन या फिर कावलिन क्ले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मुल्तानी मिट्टी रोम छिद्रों के लिए सबसे ज्यादा बेहतर होती है। इसके बाद इस तैयार फेस पैक को अपने पूरे चेहरे पर अच्छी तरह लगाकर 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दें और फिर उसे ठंडे पानी या फिर बर्फ के पानी से धो लें। धोने के लिए ठंडे पानी का इस्तेमाल करना इस प्रक्रिया का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है, क्योंकि ठंडे पानी से धोने पर स्किन पोर्स उसी टाइम श्रिंक हो जाते हैं और चेहरे पर इस्तेमाल की गई चीजों का असर भी और अधिक बढ़ जाता है। इस नुस्खे का इस्तेमाल रोजाना या फिर हफ्ते में तीन से चार बार किया जा सकता है और इसमें बनाए गए पेस्ट को किसी अनुपात में और अधिक मात्रा में बनाकर भी फ्रिज में सात से आठ दिन तक आप रख सकते हैं। फिर जब भी इसका इस्तेमाल करना हो, फिर इस पेस्ट में मुल्तानी मिट्टी मिक्स कर कर इसे दोबारा तैयार किया जा सकता है। इस नुस्खे में केले के छिलके और मीठा Neem सबसे मुख्य चीज है, क्योंकि इनके इस्तेमाल से ही कम समय में कमाल के रिजल्ट मिलते हैं और पहले ही इस्तेमाल से फर्क दिखना शुरू हो जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगले नुस्खे की तरफ। चेहरे के रोम छिद्रों को टाइट करने के लिए स्किन टोनर और एस्ट्रिजेंट यूज करना सबसे अच्छा होता है और इसे ही घर पर आसानी से बनाया जा सकता है। इसके लिए हमें आवश्यकता होगी खीरा, शहद, टमाटर, गुलाब जल, नींबू, विटामिन ए कैप्सूल और एप्पल साइडर विनेगर की। इसमें अगर आपको एप्पल साइडर विनेगर और विटामिन ई के कैप्सूल नहीं मिल पाते हैं तो आप उसकी जगह सिर्फ एलोवेरा जेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप एप्पल साइडर विनेगर खरीदना चाहते हैं तो आप सुपरमार्केट या ऑनलाइन आसानी से ले सकते हैं। इसे बनाने के लिए खीरे को छिलके सहित कद्दूकस कर कर या फिर मिक्सर में अच्छी तरह चलाकर उसका रस निकाल लें। इसमें खीरा हमें हरे छिलके वाला ही इस्तेमाल करना है। इसी तरह से टमाटर को भी नींबू की तरह निचोड़कर इसके अंदर का रस निकाल लें और उसमें से बीज अलग कर दें। फिर लगभग चार टेबल स्पून खीरे का रस, तीन टेबल स्पून टमाटर के रस और एक चम्मच शहद मिलाएं और इसके बाद इसमें दो टेबल स्पून गुलाब जल डालकर एक छोटा चम्मच नींबू का रस मिलाएं और फिर लास्ट में एक चम्मच एलोवेरा जेल या एप्पल साइडर विनेगर डाल दें और उसके बाद इसमें एक कैप्सूल आप विटामिन ई का डाल दें। इसे आप किसी साफ कंटेनर या स्प्रे बॉटल में भरकर भी रख सकते हैं। अगर आपकी स्किन ज्यादा सेंसिटिव है तो आप इसमें नींबू का रस ना मिलाएं, लेकिन अगर आप इसमें एलोवेरा जेल मिलाते हैं तो आपको इसमें नींबू की कुछ बूंदें मिलानी पड़ेंगी। रोजाना रात और दिन में एक बार अपने चेहरे पर कॉटन की सहायता से अच्छी तरह लगाएं। रात में अगर आप चाहें तो रात भर के लिए भी लगाकर छोड़ सकते हैं, लेकिन दिन में लगाने पर इसे 10 से 15 मिनट के लिए ही लगा रहने दें और फिर इसे नॉर्मल पानी से धो दें। इस टोनर को हमेशा रेफ्रिजरेटर में रखना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि ऐसा होने पर इसे एक महीने तक स्टोर कर कर रखा जा सकता है। अगर इसे मुल्तानी मिट्टी वाले फेस पैक के बाद लगाया जाए तो इससे बहुत कमाल के रिजल्ट मिलते हैं। रोजाना इसे चेहरे पर लगाने से सात दिनों के अंदर ही चेहरे पर मौजूद रोम छिद्र सत्तर से अस्सी प्रतिशत तक रोम छिद्र कम हो जाते हैं और साथ ही चेहरे पर एक नई चमक भी आ जाती है। तो दोस्तों, यह तो हुए कुछ घरेलू नुस्खे जिसके इस्तेमाल से बड़े स्किन पोर्स की समस्या में हमेशा के लिए छुटकारा पाया जा सकता है। अब बात करते हैं कुछ साधारण लेकिन बहुत ही असरदार उपायों की, जो कि आप इन नुस्खों के साथ या फिर बिना इन नुस्खों को बनाए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस तरह से खट्टी चीजों के इस्तेमाल से स्किन पोर्स टाइट होते हैं, उसी तरह से ठंडी चीजों से चेहरे के रोम छिद्र छोटे होते हैं। इसलिए ज्यादातर गर्मियों के मौसम में स्किन पोर्स ज्यादा बड़े दिखाई देते हैं, क्योंकि गर्मी होने पर त्वचा के रोम छिद्रों से ज्यादा पसीना और ऑयल निकलता है। इसलिए इस समस्या को दूर होने के लिए चेहरा ठंडा रखना बहुत जरूरी होता है। इसके लिए रोजाना सुबह शाम या फिर जब भी आप बाहर से घर आएं, तब चेहरा धोने के बाद उस पर एक बर्फ के टुकड़े से पाँच मिनट तक अच्छी तरह सिकाई करें। ऐसा करने से चेहरे को ठंडक प्रदान होती है और खुले हुए रोम छिद्र भी बंद हो जाते हैं। साधारण पानी की जगह इसका असर और बढ़ाने के लिए खीरे, टमाटर का रस और गुलाब जल को मिलाकर भी बर्फ जमाया जा सकता है। इस तरह से यह हमारे चेहरे पर एक आइस टोनर की तरह काम करता है और रोजाना इसका सेवन करने से धीरे-धीरे आपको अपने चेहरे के रोम छिद्र कम होते हुए दिखाई देंगे। इसके अलावा सिर्फ केले के छिलके को त्वचा पर हल्के हाथों से रगड़ने पर भी बड़े और open pores की समस्या में काफी जल्दी सुधार आता है। इसका भी असर और अधिक बढ़ाने के लिए केले के छिलके के अंदर वाले हिस्से पर थोड़ा सा नींबू का रस या फिर गुलाब जल डालकर इसका इस्तेमाल करें। ऐसा करने से इसका असर दुगना हो जाता है और इससे पहले और दूसरे इस्तेमाल से ही स्किन पोर्स में काफी फर्क नजर आता है। इसके अलावा रोजाना चेहरे पर दही या फिर कच्चे दूध से मसाज करने पर भी बड़े हुए रोम छिद्रों को छोटा करने में मदद मिलती है। लेकिन अगर आपकी स्किन ज्यादा ऑयली है तो कच्चे दूध का इस्तेमाल ना करें, केवल दही का ही इस्तेमाल करें। इसके अलावा बेकिंग सोडा भी चेहरे पर मौजूद रोम छिद्रों को खत्म करने के लिए बहुत फायदेमंद होता है। दो चम्मच बेकिंग सोडा को गुनगुने पानी के साथ मिक्स कर कर इससे अपने चेहरे पर पाँच मिनट के लिए हल्के हाथों से मसाज करें और फिर ठंडे पानी से चेहरा धो लें। ऐसा करने पर यह चेहरे पर गंदगी और एक्स्ट्रा ऑयल को हटाकर उसे पूरी तरह ऑयल फ्री बनाता है, जिससे हमारे स्किन पोर श्रिंक हो जाते हैं और छोटे हो जाते हैं। और जिन लोगों को अक्सर पिंपल निकलते रहते हैं, जिनकी स्किन बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, वह लोग इसका इस्तेमाल ना करें। इसके बाद बात करते हैं कुछ खाने वाली चीजों की, जो कि अंदर से हमारे स्किन पोर्स को टाइट करेंगे और इनका आकार बढ़ने से भी रोकेंगे। इसमें सबसे पहले है ग्रीन टी। ग्रीन टी ही एक ऐसी चीज है जिसे सर्दी और गर्मी दोनों मौसम में पिया जा सकता है। अगर आपकी स्किन ऑयली है या फिर आपके चेहरे पर बड़े आकार के स्किन पोर्स हैं, तो रोजाना दिन में एक से दो कप ग्रीन टी जरूर पिए। इसके अलावा अलसी यानी कि फ्लैक्सीड भी त्वचा के रोम छिद्रों के लिए बहुत फायदेमंद होती है। अलसी के अंदर फैटी एसिड की मात्रा बहुत कम होती है, जिससे चेहरे पर ब्रेकआउट्स, पिंपल्स और open pores की समस्या में काफी फायदा मिलता है। इसलिए रोजाना खाना खाने के बाद या शाम के समय तीन से चार ग्राम अलसी यानी कि इसका पाउडर जरूर खाना चाहिए। इसके अलावा रोजाना खाना खाने के साथ दही का इस्तेमाल भी जरूर करें। दही हमारी त्वचा का पीएच लेवल बैलेंस करती है, जिससे अगर त्वचा ज्यादा सूखी हो तो इसका सेवन करने से स्किन को मॉइस्चर मिलता है और अगर स्किन ज्यादा ऑयली हो तो यह त्वचा पर मौजूद एक्स्ट्रा ऑयल को भी रिमूव करता है, जिससे चेहरे पर रोम छिद्रों का आकार भी छोटा हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, शरीर में पानी भी बहुत जरूरी होता है और यदि पानी की मात्रा कम होती है तो त्वचा से ज्यादा ऑयल निकलने लगता है, जिसके कारण चेहरे पर मौजूद रोम छिद्रों का आकार भी बढ़ते रहता है। इसलिए ऑयली स्किन वाले लोगों या जिन लोगों के चेहरे पर स्किन पोर्स आसानी से नजर आ जाते हैं, ऐसे लोगों को दिन भर में ज्यादा से ज्यादा पानी पीना चाहिए। आज की वीडियो में बस इतना ही, लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक आप अवश्य करें।